श्री कृष्णा भावनामूर्थ और वैदिक सनातन धर्म की विशेश चानकारी कथा, प्रवचन, भजन, किर्तन प्राप्त करे हमारी वेबसाइट पर www.lalgovindas.com Facebook अपडेट के लिए लाल गोविनदास पेज को लाइक करे और WhatsApp अपडेट के लिए संपर्क करे सबसे पहले वीडियो पाने के लिए लाल गोविनदास यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब करे और बेल आइकोन को प्रेस करना ना भूले शुमद भागवत जो साक्षात भगवान का स्वरूप है शुमद भागवत जो भगवान से अभिन्न है पद्म पुरान में तो यहां तक कहा गया भगवान जब इस संसार को छोड़ कर जा रहे थे साड़े एकसो अठाइस वर्ष तक भगवान कृष्ण इस धर्ती पर रहे और फिर ब्रह्मा अधी देवताओं की प्रार्थना से वे अपने धाम वैकूंट में वापस गये जाते समय अपने प्रिय मित्र सखा उद्धव को प्रभाश शेत्र लेकर गए भागवत का ज्यान दिये और उद्धव जी के देखते देखते भगवान कृष्ण भागवत में प्रवेश हो गए श्रिमद भागवत और कुछ नहीं इस कलियुग में भगवान सी कृष्ण भागवत के रूप में कनवट हो चुके है भागवत के प्रत्येक प्रसंग, प्रत्येक सकंद, प्रत्येक अध्याय, प्रत्येक श्लोक, श्लोक के प्रत्येक शब्द भगवान कृष्ण है यदि यहां वहां की बातें न की जाए और मात्र भागवत के शलोकों पर फोकस किया जाए शिमद भागवत के शलोकों को यदि भाव और प्रेम से समझा जाए तो मानो वैसा ही अनुगो होता है जैसे हम भगवान के गोद में बैठे हैं श्री कृष्णा भावनामूर्थ और वैदिक सनातन धर्म की विशेश चानकारी कथा, प्रवचन, भजन, किर्तन प्राप्त करे हमारी वेबसाइट पर www.lalgovindas.com सबसे पहले वीडियो पाने के लिए लाल गोविंदास यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करना ना भूले झाल